अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Urooj, cook with urooj में आप सभी को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में बनी है बहुत ही मज़ेदार Kashmiri Tea Recipe। जानने के लिए आपको हमारी पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। आए चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले चार कप पानी लेंगे, पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। बॉयल हो गया पानी, चार खाने के चमचे कश्मीरी टी डालेंगे। कश्मीरी टी डाल के पाँच मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। माशाल्लाह से मेरे अल्लाह की शान। तो देखिए जनाब, पत्तों से कितना हसीन कलर निकलने लगा है। चाय भी अच्छे से खौल गई है। पाँच मिनट हो गए। अब शामिल करेंगे इसके अंदर जनाब दो अदद लौंगे लेंगे, दो अदद लौंग डालेंगे, एक अदद बिरयानी का फूल डालेंगे, एक चुटकी डालेंगे हम पिसी हुई इलायची का पाउडर और एक टुकड़ा लेंगे हम दालचीनी का, दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। वैसे आपको राज की बात बताऊं, चाय सर के दर्द का बेहतरीन इलाज है। जब भी आपके सर में दर्द हो, आप कॉफ़ी, चाय या कश्मीरी टी बना के पिएं, सर का दर्द भाग जाएगा। बातों बातों में इससे पहले कहवा जलकर एक कप रह जाए तो जनाब इसको छान लेते हैं। चले आए कहवे को छान लें। कहवे को छान लिया हमने, अगेन फ्लेम ऑन कर दिया है। दोबारा से चूल्हे पे चढ़ा दिया इसको पकने के लिए। अब इसके अंदर शामिल करेंगे आधा किलो दूध। देखिए माशाल्लाह से कितना हसीन कलर आ रहा है चाय का, पिंक पिंक। चार खाने के चमचे शुगर शामिल करेंगे। अगर आपके घर में शुगर के पेशेंट हो तो आप चीनी कम ही इस्तेमाल किया करिए। शुगर के मरीज़ों को चीनी नुकसान देती है क्योंकि। अब डालेंगे बादाम, पिस्ता, ये आपकी अपनी मर्ज़ी पर है, आप जितना डालना चाहे डाल सकते हैं। मैंने बादाम और पिस्ते का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मज़ीद ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। मुझे बादाम और पिस्ता ही ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने बादाम और पिस्ता शामिल किया है। ड्राई फ्रूट आप मर्ज़ी के हिसाब से डाल सकते हैं, जितने आपको पसंद हो। चाय में खौल आने ही लगा है, आपको नज़र आ रहा होगा साइडों से हल्के हल्के से चाय उबलने लगी है। एक खौल आने के बाद आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए जनाब अच्छे से चाय खौल गई है। चलें अब आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो लीजिए जनाब, मज़ेदार सी Kashmiri Tea तैयार है मेरी और मेरी नंद के लिए। बनाएगा इंशाल्लाह आप लोग को ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।